नमस्कार दोस्तों, आप सभी को झारखंड न्यूज़ में स्वागत है। आज हम फिर से पहुंचे हुए हैं गांव में और जो गांव का समस्या है, समस्या के बारे में पूरे हम झारखंड सरकार को आज हम बताते हैं। जैसे मैं आज जिस गांव में हम पहुंचे हुए हैं, गांव मेरे को पता नहीं है कौन सा गांव में हम पहुंचे हुए हैं। और ये देखिए हमारे छोटे छोटे गरीब परिवार के लोग के यहाँ पे बच्चे रहते हैं। इन लोग के यहाँ गाँव में क्या चीज़ का कमी है, कमी के विषय में सारे लोग से आज हम पारापारी बात करेंगे। आपको वीडियो में सामने सामने से दिखाई दे रहा होगा कि यही है मेरा झारखंड का रीति और रिवाज कि आज भी हमारे यहाँ के जो भी बच्चे लोग हैं जो पूरी तरीका से गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, इस पर कोई सरकार का ध्यान नहीं है। सबसे पहले हम चलते हैं एक महिला के पास, महिला से पहले हम बात करते हैं कि इनके गांव का समस्या क्या है। आप ये बताइए कि आपका नाम क्या पड़ेगा?
हमारा प्रमीला देवी।
हम्म? अच्छा परमिला देवी जी, आप ये बताइए कि कौन सा गांव है?
ई बढ़िया।
ओढ़िया गांव है।
हाँ।
अच्छा, कौन प्रखंड में पड़ता है?
ई अथी बिशुनपुरा थाना है।
अच्छा
और पिपरी काला यहाँ ना हो।
अच्छा अच्छा। देखिए अभी जो हम पहुंचे हुए हैं इस बार जो ओढ़िया गांव में पहुंचे हुए हैं, यह पड़ता है आपको गढ़वा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में एक हमारे बिशुनपुरा प्रखंड। इस प्रखंड के अंदर में बहुत सारे गांव हैं, आकि ओढ़िया गांव में भी हम मौजूद हैं। आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे जो भी छोटे छोटे हमारे लोग बच्चे लोग हैं जो गरीब परिवार से सारे लोग बिलोंग करते हैं, इनकी गांव का समस्या के बारे में आज हम बात करते हैं। आप ये बताइए कि आपके गाँव में चंपाकल का व्यवस्था है कि नहीं है?
व्यवस्था बाहिन बाकी उहे देखो सरकार हमार घर घर के बाहिन वो।
यहाँ देखिए, हैं? अच्छा, आप अपने से स्वयं धसाए हैं, सरकारी लाभ यहाँ पे नहीं मिला है?
हाँ अपना से पैसा लगा नहीं नहीं हमरा नइखे मिलल नइखे मिलल।
अच्छा अच्छा, एक चीज़ और आपसे पूछना चाहते हैं कि ये बताइए कि जब आपके गांव में चंपाकल, आपके घर में चंपाकल है, आप अपने से स्वयं जब अथी किए हैं, जब धसाए हैं, तो उसमें कितना खर्चा हुआ आपका?
हाँ। कितना हो गइल गुड्डी? बताओ नहीं।
लगभग में बीस हज़ार
इधर आके बोलिए, इधर आके बोलिए।
बीस हज़ार।
अच्छा, आपका नाम क्या पड़ता है?
जासा देवी।
अच्छा, जासा देवी जी, ये बताइए कि सरकार के आप लोग जब वोट देते हैं तो आप लोग क्यों नहीं मांग करते कि हमारे गांव में ये चीज़ का कमी है?
हमने की सुनवाई नहीं है।
हैं?
सुनवाई नहीं है।
सुनवाई नहीं है? कैसे बात करें, पूरे झारखंड में देख रहे हैं कि हर एक जगह भी सारे जगह भी काम हो रहा है, जैसे चंपाकल हो गया और कॉलोनी, कुइयाँ, इंदिरा आवास जो भी हो हमारे सरकार की तरफ से होता है, ये सारे चीज़ का व्यवस्था मिल रहा है, बाकी आप लोग यहाँ पे मिला कि नहीं मिला?
नहीं नहीं।
हम्म? अच्छा, आप लोग ये बताइए कि आपके गांव में कमी क्या क्या चीज़ का है, ये बताइए।
कमी तो पानी के था पानी अपना से करवा लिए।
हम्म
बस तो राशन पता ही है एक महीना खाता है एक महीना देता है।
हम्म
हाँ।
अच्छा, मैंने कमी मैंने आपके गांव में क्या क्या चीज़ का है ये बताइए। मैंने अब दो ही चीज़ का कमी है और कुछ कमी है? सड़क वड़क ठीक है आपके गांव में?
नहीं रास्ता भी ठीक नहीं है।
हैं? अच्छा अच्छा, हम पूछना चाहते हैं कि गांव में सिलेंडर गैस जो होता है प्रधानमंत्री का की तरफ से उजाला योजना, वो आप लोग को मिला कि नहीं मिला?
नइखे मिलल।
कुछ भी नहीं मिला कुछ भी नहीं।
हैं? वो भी नहीं मिला है। आप लोग फॉर्म भरवाए थे इसके विषय में?
नहीं। सब कुछ हुआ है।
हाँ भरवैले रही पाँच पाँच सौ रुपयो देले हिया।
अच्छा, तो नहीं मिला अभी तक ले।
हम्म। नइखे मिलल।
देख लीजिए हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी और झारखंड के मुख्यमंत्री जी और अपने क्षेत्रीय विधायक को भी कहना चाहते हैं कि इस गांव में, जिस गांव में पहुंचे हुए हैं, पूरे गरीब परिवार के लोग हमारे यहाँ पे बिलोंग करते हैं। इन लोग अपना से आज चंपाकल धसाए हुए हैं तो पानी पी रहे हैं। सरकार के तरफ से कोई भी योजना, कोई भी ऐसा लाभ इन लोग को नहीं मिलता है। ये देखिए हमारे जो गरीब परिवार के जो बच्चे हैं, आज भी मैंने जिस तरीका से हैं, इस तरीका से मैंने झारखंड मैंने बहुत ज़्यादा पीछे है। हम झारखंड के विषय में क्या कहें, क्योंकि हर एक गाँव में जा करके देख रहे हैं कि हर गाँव में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ समस्या निकल ही जा रहा है। तो हम अपने सरकार से ही कहना चाहते हैं कि जिस गांव में हम पहुंचे हुए हैं, इस गांव पर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, ताकि यहाँ के जो भी हमारे गरीब परिवार के लोग हैं उन लोग सुखी संपन्न जिए। इतना ही कह के मैं वीडियो को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय हमारा झारखंड।